NIPUN BHARAT, NIPUN BHARAT. NIPUN BHARAT, NIPUN BHARAT.
ऐसा भी होता है कि काम का योग्य नियोजन करना और काम करते समय बीच-बीच में परिणाम चेक करना, ये आदतें भी मुझमें आ चुकी है। हम सब स्वार्थ के लिए ही काम करते हैं। इसी कारण एक दूसरे पर उंगली उठाने से अच्छा है कि खुद के ऊपर ही ध्यान देना। श्वेता मैडम कहती है, मैं अब खुद बहुत संतोषी और सुखी हूँ। मल्टीटास्किंग का उपयोग करने के लिए खुद की योग्यता बढ़ी और बढ़ रही है। समय की बचत हो रही है। अब खुद को और परिवार को समय मिल रहा है। इसी वजह से मेरे बच्चों की गुणवत्ता बढ़ गई है। मेरा स्वार्थ सिर्फ मेरे बच्चे या स्कूल के बच्चे या तहसील के बच्चे, इस पर मर्यादित रहने के बजाय विश्व के बच्चों के साथ काम करके स्वयं संतोष पाना ये है। वेद परिवार के और एक सदस्य सुबोध सर, उनमें भी काफी परिवर्तन हो गया है। वे कहते हैं, अध्यापन की उन्नति के लिए झटने वाला सुबोध अब छात्रों का शिक्षण सुलभ होने के लिए उसमें से आने वाली समस्याएँ हटाने की कोशिश करने वाला सुबोध हो गया है। अब नियोजन, व्यवस्थापन एवं नेतृत्व करने का काम कर रहा है। लर्निंग इंटरवेंशन में कौन सा पीयर योग्य होगा, छात्रों से संभाषण करके ग्रुप की योजना बनाएँ, उनको अनेकानेक चुनौतियाँ दे, वह चुनौती क्रिटिकल थिंकिंग, क्रिएटिव थिंकिंग, ऐसी उपलब्धियों की संधि देना, इन कामों को करते सुबोध अब शिक्षक नहीं पर सुलभक के तौर पर काम कर रहे हैं। वेद परिवार की शिल्पा सूर्यवंशी मैम में भी कुछ बदलाव आए हैं। वे कहती है, इस शिक्षण पद्धति का स्वीकार करने के बाद मुझे आधे समय में परिणाम दुगने और संतोष तीन गुना हो गया है। वेदवर्क टीम के साथ हर सोमवार से शनिवार तक होने वाली आभासी मीटिंग के माध्यम से नई-नई संकल्पनाएँ, नया ज्ञान मिल रहा है। आज के जूम मीटिंग में सुनने के दूसरे दिन उसका उपयोग कक्षा में करने से मुझे भी कुछ नया करने का अवसर मिल रहा है। विद्यार्थियों और मुझमें मैत्रीपूर्ण एवं सौहार्दपूर्ण संबंध निर्माण हुए हैं।
वेद के साथ जुड़ने के बाद मेरे काम में भी बहुत बदलाव आ चुके हैं। वे बदलाव ये है कि मेरी अस्वस्थता कम हो गई है। मैं अब सर्वांगीण विचार करती हूँ। इसके पहले मेरी सारी ताकत कठोर मेहनत पर लग जाती थी। अब मैं मेरी ऊर्जा नियोजन, नेतृत्व एवं व्यवस्थापन में खर्च करती हूँ। पहले मैं सिखाती थी, अब मैं छात्रों को कैसे पढ़ना है इसमें मदद करती हूँ। पहले मैं अपना काम ईमानदारी से करने पर जोर देती थी। अब मैं मेरी हर कृति से मुझे परिणाम कैसे मिलेगा इसके बारे में सोचती हूँ। हम मेहनत करते हैं पर फिर भी अपयश आता है। वे आते भी रहेगा ऐसे हमें लगता है, पर अब लगता है कि मेरे मेहनत करने के बाद भी अगर परिणाम नहीं मिल रहे हैं तो मुझे अपनी मेहनत की दिशा बदलनी चाहिए। मैंने अब छात्रों को छात्र के तौर पर स्वीकार किया है। छात्र कैसे सीखे और वे अलग-अलग मार्ग से कैसे आगे बढ़ेंगे, इसका संशोधन अब जारी है। दोस्तों, आप भी इस बदलाव का साक्षीदार हो सकते हैं। धन्यवाद।